इस वीडियो पे आपने क्लिक किया है मतलब आप यहाँ पे कुछ नया सीखने के लिए इंटरेस्टेड है और हम आपके लिए लाए हैं हमेशा की तरह एक नया यहाँ पर इंटरेस्टेड टॉपिक। तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे एक नया कॉम्बिनेशन। यहाँ पर हम सीखने वाले हैं इंडेक्स, मैच और COUNTIF के साथ में Larg और स्मॉल फंक्शंस। जैसे कि आप हमारी स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो हमारे एक यूजर्स की क्वेरीज है वो हमारे यहाँ पर क्वेरीज क्या है वो हम यहाँ पर आपको बताते हैं। जो हमारी क्वेरीज है वो यूजर्स की क्वेरी ये है कि यहाँ पर हमें जो हमारा डेटा है उसमें से हमें एक यूनिक वैल्यू फाउंड करनी है और यूनिक वैल्यू के साथ साथ में उसमें से Larg या स्मॉल जो वैल्यूज है वो भी हमें यहाँ पे फाउंड करनी है, जैसा कि आप स्क्रीन पे यहाँ पर देख रहे हैं। तो दोस्तों यही चीज हम इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा और लास्ट में आपके लिए वहां पर बोनस टिप्स भी जरूर दे रखी है हमने दोस्तों। तो मैं हूं Ravi Swami, आपका दोस्त, और आपका स्वागत है मेरे चैनल Learn Excel पे। दोस्तों इस वीडियो को यहाँ पर लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, और यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें दोस्तों। तो हम चलते हैं अपने डेटा की ओर, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको बता दूं, यदि आपने हमारे ये चार वीडियोस नहीं देखे हैं तो इन, इन वीडियो को जरूर देखें ताकि आपको इंडेक्स, बेसिक और यहाँ पर एडवांस प्लस जो टॉप टेन formulas है वो आपको यहाँ पर समझ में आ सके। तो दोस्तों हम चलते हैं अपने डेटा की ओर लाइव, लेट्स बिगिन।
तो दोस्तों जैसे कि हमारे यूजर्स ने हमें डेटा भेजा है, ठीक है, तो उनका डेटा कुछ इस प्रकार से है और उनकी क्वेरीज ये है कि जो हमारे पास में रेट है यहाँ से मुझे यूनिक वैल्यूज चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो कुछ वैल्यूज़ है वो रिपीटेड भी है यहाँ पर, ठीक है, तो मुझे ये वैल्यू भी चाहिए और यहाँ पर यूनिक वैल्यू चाहिए, यहाँ पर रिपीट नहीं होनी चाहिए, और इनके साथ में मुझे टॉप फाइव या स्मॉल फाइव वैल्यू हो वो यहाँ पर शो होनी चाहिए। तो यहाँ पर किस प्रकार से हम इस जो क्वेरीज है इसको रिजोल्व कर सकते हैं, जो प्रॉब्लम आती है हमें यहाँ पर किस प्रकार से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं तीन फॉर्मूले का कॉम्बिनेशन यूज करूंगा, जिसके अंदर हमारा पहला है इंडेक्स और दूसरा है हमारा फिर मैच एंड तीसरा है हमारा COUNTIF. ये तीनों फॉर्मूले जब कॉम्बिनेशन हो जाएंगे तो हमारी यूनिक वैल्यू जाएगी एक सिंपल फॉर्मूले के थ्रू। तो यहाँ पर हम जानते हैं यूनिक वैल्यूज किस प्रकार से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं एक फॉर्मूले यूज में। यदि आप formula सीखते हो दोस्तों तो आप अपने आप को excel में एक एक्सपर्ट बना सकते हो। तो यहाँ पर हम सीखते हैं आज एक combination of the three of Excel formula. और हाँ दोस्तों, जब मैं formula कंप्लीट कर लूंगा उसके बाद मैं आपको उसकी डिटेल्स के बारे में बताऊंगा किस प्रकार से हम यहाँ पर formula यूज किया है और कौन सी वैल्यूज के लिए यहाँ पर यूज किया है। तो यहाँ पर चलते हैं सबसे पहले यूनिक वैल्यूज के लिए। इसके लिए हम यहाँ करेंगे इक्वल, जो पहला हमारा formula है इंडेक्स का, ठीक है। इंडेक्स में पहला हमारा आता है रेफरेंस यानी कि अरे। अरे हमारा क्या होता है, एक एरिया होता है जहां से हमें डेटा चाहिए, ठीक है। तो हमें क्या होगा, हमारा डेटा यहाँ पर है, इस एरिया से हमें डेटा चाहिए। आपके पास में कुछ और भी डेटा हो सकता है बड़ा, यहाँ पे फिलहाल मेरे पास में शॉर्ट डेटा है तो यहाँ पर मैं शॉर्ट टाइप में आपको बताऊंगा। आपको जितना डेटा हो आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर हम जाएंगे एफ फोर पे, जिससे हम यहाँ पर जो सेल है उसको लॉक कर देंगे यहाँ पर जो, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर कोमा, फिर हमारा आता है रो नंबर। रो नंबर के लिए हम क्या करेंगे, मैच फंक्शन का यहाँ पर यूज करेंगे। मैच फंक्शन, जैसे हम मैच फंक्शन स्टार्ट करेंगे, मैच फंक्शन में सबसे पहले हमारा आता है लुकअप वैल्यू।
लुकअप वैल्यू में हम यहाँ पर पुट करेंगे जीरो, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जो formula एक बार कंप्लीट कर लूँ उसके बाद में आपको इसको डिटेल्स में यहाँ पर समझेंगे इस फॉर्मूले को, ठीक है। उसके बाद में कोमा, अब लुकअप एरे, लुकअप एरे के अंदर हम यहाँ पर फंक्शन यूज करने वाले हैं COUNTIF, ठीक है। यहाँ पर जो COUNTIF का फंक्शन है वो हम यहाँ पर यूज करेंगे। अब यहाँ पे जो COUNTIF में हमारा टॉप है यहाँ पर रेंज, यानी आपको रेंज क्या देनी है, तो मुझे सिर्फ यहाँ पर रेंज एफ वन यहाँ पर यूनिक वैल्यू देनी है, ठीक है। इसी को हम यहाँ पर रेंज में कन्वर्ट कर देंगे। अब जो पहला हमारा एफ वन है इसको हमें करना होगा लॉक, ठीक है। और जो सेकंड एफ वन है इसको हम यहाँ पर लॉक नहीं करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर जो है यदि मैं डाउन करूँगा वैल्यू को तो यहाँ पर हमारी रो यहाँ पे कंटिन्यू बढ़नी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर करेंगे कोमा, जो हमारा क्राइटेरिया होगा वो क्राइटेरिया हमारा कहाँ से आएगा, यहाँ पर रेट से, ठीक है। जो हमारी रेट रहेगी वो हमारी क्राइटेरिया रहेगी, इसको भी हम कर देंगे एफ फोर से लॉक, ठीक है। अब जो COUNTIF का formula है वो क्लोज कर देंगे हम यहाँ पे ब्रैकेट, उसके बाद में कोमा, फिर जीरो यूज करेंगे एग्जिट मैच के लिए, एग्जिट मैच के लिए जीरो यूज करेंगे एंड then again bracket यहाँ पर, ठीक है। अब इंडेक्स का formula आ गया तो इसको भी हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्लोज करेंगे, ठीक है। अब आप जैसे यहाँ पर एंटर प्रेस करोगे तो आपके यहाँ पे वैल्यू शो करेगा नॉट एप्लीकेबल, यानी कि वैल्यू आपकी गलत है। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम किसी फॉर्मूले यहाँ पर क्लिक करेंगे और इस फॉर्मूले को कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने यूनिक वैल्यू आ जाएगी। अब इस वैल्यूज को आप यहाँ पे ड्रैग कर सकते हो या फिर आप पुट कर सकते हो। तो मेरे सामने जो यूनिक वैल्यूज है वो यहाँ पर मेरे पास में आ गई है, ठीक है। यहाँ पे कुछ नोट टेबल का एप्लीकेबल है क्योंकि यहाँ पर वैल्यू हमारे पास में नहीं है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पर IF Error का फंक्शन यूज करना होगा। IF Error, अगर ये वैल्यू ट्रू है देन वैल्यू IF Error, यानी अगर गलत हो तो क्या हो, हमें ब्लैंक चाहिए, यहाँ पर हम कर देंगे एंटर, ठीक है, और एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर एक मिनट दोस्तों, IF Error और यहाँ पर वैल्यू कर देंगे ब्लैंक, ठीक है। अब यहाँ पर वापस ब्लैंक हो गया तो इसके लिए हम क्या करेंगे, वापस यहाँ पे जाएँगे, कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एंटर प्रेस करेंगे, ठीक है, और इसको कर देंगे वापस ड्रैग। तो हमारी जो यूनिक वैल्यूज है वो यहाँ पर रह जाएगी और उसके साथ में जो यहाँ पर वैल्यूज नहीं है तो यहाँ पर क्या करेंगे, ये ब्लैंक हो जाएँगे हमारे लिए, ठीक है। यहाँ पर IF Error का हमने फंक्शन यूज करा है। तो यहाँ पर आपने देखा यूनिक वैल्यूज हम किस प्रकार से फाउंड कर सकते हैं। अब आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर जैसे हमने जो हमारा मैच फंक्शन है यहाँ पर हमने जीरो ही मैच किया, यहाँ पर जीरो मैच क्यों किया, ठीक है। यहाँ पर लुकअप एरे में COUNTIF में एफ वन इस प्रकार से क्यों यूज किया, तो यहाँ पर जो है काउंट है वो आपको काउंट करके देता है कि यहाँ पर कितनी वैल्यूज रिपीट हो रही है।
COUNTIF हमें क्या करता है, रिपीट करता है वैल्यूज को। यदि मैं COUNTIF का formula अलग से यूज करूं, ठीक है, यहाँ पर अगर मैं इसको अलग से यूज करता हूं तो हमें क्या रिजल्ट मिलता है, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर हमें जो है COUNTIF का अलग से यूज करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर मुझे वैल्यू कौन सी दे रहा है, जीरो, ठीक है। यहाँ पे जो COUNTIF का फंक्शन यूज कर रहे हैं तो वो हमें वैल्यू दे रहा है जीरो, इसलिए हमने मैच में यहाँ पर क्या रखा है, जीरो मैच करा है हमसे, ठीक है। तो यानी कि जो मैचिंग चल रहा है हमारा वो यूनिक वैल्यूज को मैच कर रहा है इससे कि ये वैल्यू यहाँ से मैच तो नहीं हो रही है, ठीक है। यहाँ पर हमने जी देखा। अब यदि मुझे यहाँ से अगर मैं मैच फंक्शन लेता हूँ, ठीक है, अगर इसमें मैच फंक्शन का यूज करता हूँ, देन अब यहाँ पर हम मैच फंक्शन का यूज करके देखते हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर, ठीक है, एक मिनट, जो यहाँ पर नोट एप्लीकेबल आ रहा है दोस्तों, हमें कुछ नहीं, यहाँ पर जाना है और कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एंटर प्रेस करना है। तो आप देखेंगे जो मैच फंक्शन यूज कर रहा है वो कर रहा है वैल्यू वन, यानी कि जो है COUNTIF हमें यूज करके दे रहा है जीरो, जिससे हम मैच कर रहे हैं। मैच हमारा यहाँ पे होना चाहिए वन। अगर यदि ये वैल्यू यहाँ पर वन आ रखी है, ठीक है, अगर रिपीट होकर वापस बनाता है तो ये जो इंडेक्स का formula हमने यूज किया है वो इसको इग्नोर करेगा, यानी जो नेक्स्ट वन आ जाएगा तो उसको यहाँ पर ये इग्नोर कर देगा। इस प्रकार से हम यहाँ पर जो रिपीटेड वैल्यूज है उसको रिमूव कर सकते हैं और यहाँ पर जो मैच कर रहे हैं यहाँ पर जीरो मैच करके और यहाँ पर हमने इस फंक्शन के थ्रू यूनिक वैल्यूज को यहाँ पर आउटपुट निकाला है, ठीक है। तो हमारे पास में ये आ गई है यूनिक वैल्यूज में आउटपुट। अब हमें चाहिए top 5 वैल्यूज और स्मॉल 5 वैल्यू, तो किस प्रकार से हम यहाँ पर निकाल सकते हैं। अब हम चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पे top 5 value पे। तो यहाँ पर हमें ये फंक्शन यूज करना होगा, वो यूज करना है Larg फंक्शन। ये आपके लिए बोनस रहेगा दोस्तों, दोनों जो दोनों फॉर्मूले हमारे पास में टॉप वैल्यूज और स्मॉल वैल्यूज का, ये आपके लिए हमारी तरफ से बोनस। तो यहाँ पर हम Larg फंक्शन यूज करेंगे, ठीक है। Larg फंक्शन के अंदर हमें चाहिए एरे, यानी आपको कौन सा डेटा चाहिए, रेफरेंस आपका बताइए हमें। तो हमें जैसे यहाँ पे यूनिक वैल्यूज है ये हमें ले लेते हैं यहाँ से, ठीक है। और इसको हम यहाँ करेंगे कोमा। जो यहाँ पर दोस्तों आपको रेट आ रही है वो इस कॉलम का यहाँ पर हमने सीट का नाम दे रखा है इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमारा एरे आ चुका है, ठीक है, जो हमें वैल्यू चाहिए यहाँ पे फिलहाल मैंने शॉर्ट वैल्यूज लिए और उसके बाद में यहाँ पर जो के है वो आपको नंबर्स यहाँ पर देने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें ये वाला कॉलम स्टार्ट करना है, ठीक है। उसके बाद में हमें यहाँ पर यूज करना है कितनी आप वैल्यू यहाँ पर टॉप में देना चाहते हैं, यानी वन, फिर इन्वर्ट कॉम यहाँ पे ये कोमा, फिर टू, फिर semi colon three, semi colon four, semi colon और फाइव। यहाँ पे हमें फाइव वैल्यू देनी है या आपको टेन देनी है, जितनी भी आपको देनी है आप यहाँ पे पुट कर दीजिए। उसके बाद में सेम कॉलम यहाँ पर हम क्लोज कर देंगे।
एंड देन हमारा ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। अब यहाँ पे जैसे आप एंटर मारोगे तो ये वैल्यू आपको फर्स्ट वैल्यू दे देगा, लेकिन यहाँ पे आप इसको ड्रैग करेंगे तो ये सेम वैल्यू हमारे पास में रिपीट करेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें वापस फंक्शन यूज करके बताना है आपको। सबसे पहले आपको टॉप वैल्यू चाहिए फाइव, तो आपको फाइव कॉलम यहाँ पर सेलेक्ट करने होंगे, ठीक है। जितने भी आपको टॉप में चाहिए, टॉप टेन हो या टॉप फाइव हो, उतने आपको यहाँ पर रो सेलेक्ट करनी है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर इक्वल यूज करना है फंक्शन का, Larg फंक्शन यूज करेंगे। फिर हमें यहाँ पर वही एरे यहाँ पे हमें देंगे, ठीक है, जो भी हमें वैल्यू है हमारी। उसके बाद में कोमा, फिर हम वापस ब्रैकेट स्टार्ट करके और जो वैल्यू है हमारी कितनी हमें टॉप में चाहिए वो यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे। फिर ब्रैकेट क्लोज एंड Larg का ब्रैकेट क्लोज। अब आपको यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एंटर प्रेस करना है। तो जैसे आप एंटर प्रेस करोगे आपके पास में top 5 value यहाँ पर आ जाएगी। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी top 5 वैल्यूज है वो यहाँ पर हमारे पास में आ गई है, ठीक है। अब चलते हैं हम यहाँ पर स्मॉल वैल्यूज पे। सेम फंक्शन यहाँ पर हमें यूज करना है। यदि मुझे 5 यूज करनी है तो 5 वैल्यूज को यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूंगा and then equal and small formula यहाँ पर हम यूज करेंगे। स्मॉल फॉर्मूले में हम यहाँ पर एरे में देंगे वही डेटा हमारा, ठीक है। और उसके बाद में इसको लॉक कर देंगे लॉक एंड देन कोमा, और जो एरे है इसमें सेम वैल्यू यहाँ पर रिपीट कर देंगे, ठीक है। जितने भी हमें स्मॉल में चाहिए, टॉप 5 या 10 चाहिए, जो भी हमें चाहिए। फिर ब्रैकेट्स को क्लोज एंड सिंपल ब्रैकेट यहाँ पर हमारा स्मॉल का क्लोज कर देंगे और वे यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एंटर प्रेस कर देंगे। तो ये जो वैल्यू हमारे पास में आई है ये आ गई है हमारी top 5 smallest value, ठीक है। तो यहाँ पर जो top 5 value स्मॉल आ गई हमारे पास में, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर Unique value और top 5 value और स्मॉल 5 वैल्यूज हमने यहाँ पर फाउंड कर ली है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप भी यूनिक वैल्यूज के थ्रू यहाँ पर फाउंड कर सकते हैं और जो top 5 वैल्यूज है, स्मॉल 5 वैल्यूज है, वो यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपके, आपकी भी कुछ क्वेरीज हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, फेसबुक पे आप मैसेज कर सकते हैं मुझे, या मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं फेसबुक के थ्रू। तो दोस्तों यदि आप भी की क्वेरीज हो तो आप मुझे ज़रूर बताएं, हम आपको रिजोल्व करने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो को दबा के लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना न भूलें। हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, have a nice day.